जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ घर, सरीर, देवी देवता, पितृ बंधन, किसी भी बंधन को तोड़ने के लिए या किसी का बंधन करने के लिए करें काली माता के इस मंत्र का जाप। जो मंत्र मैं आपको इस वीडियो में देने जा रही हूँ, माता काली का सबसे बड़ा पावरफुल मंत्र है और ये ऑलरेडी सिद्ध सवार मंत्र है। जैसे मान लो कुछ भक्त ऐसे होते हैं जिनका गुरु नहीं होता, वो जैसे भक्तों के पास जाते हैं, उनका जाना आना बैठना उठना होता है, तो भक्त लोग क्या करते हैं कि उनको पता चल जाता है कि भाई सामने वाले बंदे के पास काली माता की शक्ति है या फिर कुंडलिनी शक्ति या फिर योगिनी शक्ति है। तो वो क्या करता है, आपको किसी भी तरह से अपनी बातों में उलझा के आपके शरीर का बंधन कर देता है। या मान लो आपका कोई दुश्मन है, शत्रु है, जो आपके शरीर का और घर का और आपके देवी देवता पितृ का बंधन कर देता है, जिससे कि आपको दोबारा माँ काली के, आपके घर के देवी देवता के पितृ के दर्शन नहीं होते हैं सपने के माध्यम में। तो आज मैं आपको एक ऐसा मंत्र बताने जा रही हूँ जिस मंत्र के ज़रिए से आप अपने घर का बंधन भी खोल सकते हैं, अपने शरीर का बंधन भी खोल सकते हैं, अपने घर के देवी देवता और पितृ का भी बंधन खोल सकते हैं। और ये मंत्र दो चीज़ में कार्य करता है, यानी कि सही में भी और गलत में भी। गलत ये है कि जैसे मान लो आपका कोई शत्रु दुश्मन है, ठीक है, और आप चाहते हैं उसके घर का बंधन करना या उसके शरीर का बंधन करना या उसके घर के देवी देवता पितृ का बंधन करना, तो आप इसी मंत्र के ज़रिए से उसका भी बंधन कर सकते हैं और अपना भी बंधन खोल सकते हैं। समझ रहे हैं? तो ये दोनों चीज़ में कार्य करता है। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ ही इस वीडियो में बताऊंगी, पर बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी। अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो जो मैं काली माता का मंत्र देने जा रही हूँ आप लोगों को, ये माँ काली का महामंत्र है और ये बड़े बड़े तंत्र, मंत्र, तांत्रिक क्रियाएँ, भगत के जादू टोने, इन सब की तोड़ करने वाला मंत्र दे रही हूँ आप लोगों को। ये मंत्र जल्दी से आपको किसी ने दिया भी नहीं होगा और पहली बार ही आप Mahakali Bhagat Gyan पर इस मंत्र को देखोगे। तो पहले आप मंत्र देख लो सामने स्क्रीन पे और इसको साथ के साथ लिख लो एक बुक में। फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूँ किस तरह से आपको इसका इस्तेमाल करके अपने घर को, अपने शरीर को, अपने देवी देवता और पितरों को बंधन से खोलना है। तो आप पहले मंत्र देख लो। उत्तराखंड की काली उत्तर को बांध, पूरब को बांध, पश्चिम को बांध, दक्षिण को बांध, आगा बांध, पीछा बांध, घर के चारों कोने बांध, मेरी बंधी ना बांधे तो काली माई की फिरे दुहाई। ठीक है, ये वाला मंत्र है जिस मंत्र से आप अपने घर को खोल भी सकते हो, अपने शरीर बंधन को भी खोल सकते हो। उसी के साथ साथ आप किसी भी अपने शत्रु दुश्मन का भी इस मंत्र के ज़रिए से बंधन को कर सकते हो। तो जैसे कि अब मैंने आपको मंत्र तो बता दिया है, अब मैं आपको बताती हूँ किस तरह से आपको इसका इस्तेमाल करना है। तो देखिए, मैं ये नहीं कहूँगी कि आप इस मंत्र को प्रतिदिन जपो। इस मंत्र को आप शनिवार के दिन रात्रि नौ बजे करीब अपने घर के अंदर अपने मंदिर के सामने बैठ के इस मंत्र का जाप करो। केवल आप लोगों को इकतालीस बार ही इस मंत्र को बोलना है और इसका जाप करना है। लेकिन अभी नहीं, पहले आप इसे अच्छे से याद कर लो। जब तक ये आपको बिना देखे आप ना बोल पाए तब तक आप इस मंत्र का प्रयोग मत करना, ठीक है। तो जैसे आपके शरीर का बंधन हुआ हुआ है तो वो बंधन भी टूट जाएगा, ठीक है। देवी देवता को बांध रखा है आपके घर के, वो भी खुल जाएंगे। पितरों को बांध रखा है आपके घर के, वो भी खुल जाएंगे। इस मंत्र के ज़रिए से सभी बंधन की तोड़ की जाती है। जो बड़े बड़े तांत्रिक भगत लोग जो होते हैं, जो आप आपके घर में नेगेटिव शक्तियाँ भेजते हैं, वो इसी मंत्र के ज़रिए से भेजते हैं, समझ रहे हैं। आपके घर को वो इसी मंत्र से बांधते हैं और इसी मंत्र से बंधन को तोड़ा जाता है। तो अगर आपके भी किसी ने शरीर का बंधन कर रखा है और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, आपको पहले देवी देवता के माँ काली के दर्शन होते थे लेकिन अब नहीं हो रहे हैं, पता नहीं क्या हो गया है, छः महीने से, एक साल से, जितने भी दिन से, तो देखिए आपके शरीर का बंधन हो चुका है और आपका घर भी साथ में बंधा हुआ है। आपको इस मंत्र का जाप करना चाहिए, अपने शरीर बंधन को खोलना चाहिए और अपने घर के सभी बंधनों को खोलना चाहिए। तो चलिए भक्तों, मैंने तो आपको अच्छे से समझा दिया। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करे। जय माता काली।